नमस्कार, आप देख रहे हैं RJ News और आपके साथ मैं प्रियंका। आइए रुक करते हैं खबरों।
जगन्नाथ मंदिर ओडिशा के पुरी शहर में स्थित है। पूरे साल भगवान की पूजा इस मंदिर में होती है, लेकिन आषाढ़ माह में तीन किलोमीटर की रथ यात्रा निकाली जाती है। रथ यात्रा के बारे में अगर आपको जानना है तो आगे हमारे साथ बने रहिए। हर साल जगन्नाथ रथ यात्रा धूमधाम से निकाली जाती है, जिसमें शामिल होने के लिए देश दुनिया के कोने-कोने से लोग आते हैं। इस बार भगवान जगन्नाथ की 146वीं रथ यात्रा निकाली जा रही है। जी हां, आपको बता दें, ओडिशा के पुरी शहर में लाखों लोगों की भीड़ पहुंच चुकी है। ये वैष्णव मंदिर श्री हरि के पूर्ण अवतार श्री कृष्ण को समर्पित है। पूरे साल इनकी पूजा मंदिर के गर्भगृह में होती है, लेकिन आषाढ़ माह में तीन किलोमीटर की अलौकिक रथ यात्रा के जरिए इन्हें गुंडीचा मंदिर लाया जाता है। जी हाँ, कई लोगों के मन में अक्सर सवाल होता है कि जगन्नाथ रथ यात्रा क्यों निकाली जाती है और इसका क्या महत्व है। अगर आपको भी ये जानना है तो हमारे साथ बने रहिए। हिंदू धर्म की मान्यताओं के अनुसार आषाढ़ के शुक्ल पक्ष की द्वितीय तिथि को भगवान जगन्नाथ, भाई बलभद्र और बहन सुभद्रा अपनी मौसी के घर जाते हैं। रथ यात्रा पुरी के जगन्नाथ मंदिर से तीन दिव्य रथों पर निकाली जाती है। सबसे आगे बलभद्र का रथ, उनके पीछे बहन सुभद्रा और सबसे पीछे जगन्नाथ का रथ होता है। इस साल जगन्नाथ यात्रा 20 जून से शुरू होगी और इसका समापन 1 जुलाई को होगा।